हाय, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग स्टडी करेंगे प्रोज़ क्या होते हैं, प्रोज़ कितने टाइप्स के होते हैं और प्रोज़ के स्टाइल क्या होते हैं और सब इंपॉर्टेंट पॉइंट भी हम लोग जानेंगे प्रोज़ से लेकर। तो फर्स्ट हम लोग जानते हैं कि प्रोज़ क्या होते हैं। प्रोज़ की अगर आपको मीनिंग लिखनी हो तो आप सिंपल लिख सकते हैं, prose looks like largest block of word. तो प्रोज जो होता है वो देखने में एक तरह से लंबा आप बोल सकते हो या लॉन्ग एक तरह से वर्ड का पैटर्न होता है, या फिर आप इसको एक ब्लॉक समझ सकते हैं। जैसे कि हम, मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू इसको ईजिली समझाती हूँ कि देखिए, हम कोई भी नोवेल पढ़ते हैं तो वो एक ब्लॉक का अलग-अलग खंड होता है, यानी कि एक स्टोरी का अलग-अलग खंड होता है, उसमें कितने सारे वर्ड को यूज़ किया जाता है, तो वही हमारा जो है प्रोज़ है, यानी कि गद्य है। यानी कि इसमें बहुत ही एक लंबा पैटर्न होता है वर्ड्स का और इसको अलग-अलग ब्लॉक में इसको बांटा जाता है। इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। अब अगला पॉइंट में आप इसको लिख सकते हैं, ये जो वर्ड दिया गया है the ordinary language people use in speaking और राइटिंग। तो ये जो आपका प्रोज होता है वो एक तरह से बहुत ही ऑर्डिनरी टाइप का एक लैंग्वेज होता है, जैसे हम आमतौर पे बोलते हैं। तो आप इसको सिंपली समझ सकते हैं कि ये जो प्रोज होता है वो एक सिंपल लैंग्वेज होता है जिसे हम अपनी और डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, उसी टाइप का ये फॉर्म होता है, ये रिटर्न फॉर्म में जब इसे लिखा जाता है। तो अब अगले पॉइंट को हम लोग जानते हैं जो कि है प्रोज के फादर कौन है। तो प्रोज के जो फादर है वो है विलियम टिंडल। ये अपने टाइम के बहुत ही फेमस राइटर है, ये बहुत ही टैलेंटेड इंग्लिश लिंग्विस्टिक है, स्कॉलर है और इन्होंने बहुत सारे नोवेल को ट्रांसलेट भी किया है। अब प्रोज के बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीज़ें हम भी हम लोग जान लेते हैं। प्रोज जो होता है वो पोइट्री से काफ़ी अलग होता है। इसके जो स्टाइल होते हैं, इसकी जो क्वालिटी होती है या फिर इसके लिखने का जो पैटर्न होता है वो पोएम से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होता है। इसमें हमें किसी रिदम की ज़रूरत नहीं होती है, कोई लय की ज़रूरत नहीं होती है। इस तरह से इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं। अगले पॉइंट में हम लोग जानते हैं कि इसके स्टाइल क्या होते हैं, यानी कि जो प्रोज होता है उसका स्टाइल क्या होता है। तो देखिए, ये जो प्रोज होता है हमारा, तो इसको लिखने के लिए हमें ग्रामर जो स्ट्रक्चर्स है उसका हमें यूज़ करना पड़ता है, यानी कि इसमें रिदम की तो ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हमें तो हमें ग्रामर जो चीज़ें होती है उसे हमें अच्छे से समझना होता है और उसके अकॉर्डिंग हमें लिखना होता है। हाँ, ये उतनी मुश्किल नहीं होती है कविता जिसमें हमें रिदम की ज़रूरत पड़ती है और थोड़ी सी वो अलग टाइप की उसकी लैंग्वेज भी हो जाती है। इसके बहुत ही सिंपल सेंटेंसेस होते हैं जिसे कोई भी इजीली पढ़ के समझ सकता है। ये काफ़ी लंबी होती है बट बहुत ही सिंपल होती है। जैसे आमतौर पे हम बातचीत करते हैं किसी पर्सन से उस टाइप के इसके राइटिंग के पैटर्न्स होते हैं। या इसमें जो फ्रेजेस यूज़ किए जाते हैं या फिर उससे अरेंज किया जाता है वो बहुत ही सिंपल, जैसे कि हम अपनी नॉर्मल लाइफ में जिस शब्द का यूज़ करते हैं उस तरह की वर्ड का यूज़ किया जाता है। इसमें जो आइडिया होते हैं, जो कॉन्सेप्ट होते हैं या फिर इसमें जो भी स्टोरी होती है वो एक तरह से जो रीडर होता है उसको बहुत हद तक उसकी लाइफ से कनेक्टेड करता है। और इसमें जो राइटर लिखते हैं जिस पैटर्न से, वो एक तरह से हमारी लाइफ से ही उसे जोड़ते हैं, एक तरह से हमें कनेक्ट करते हैं। तो इस तरह से इसका स्टाइल का पैटर्न होता है। अब अगले पॉइंट को हम लोग जानते हैं जो कि है हमारा कि टाइप्स ऑफ प्रोज। अब प्रोज जो होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं या फिर इसके क्या फॉर्म्स होते हैं। इसके चार फॉर्म्स होते हैं। पहला है नॉन फिक्शनल प्रोज। ये जो होता है इसमें काल्पनिक चीज़ें नहीं होती है, ये एक तरह से रियलिटी को प्रेजेंट किया जाता है। अगला जो है हमारा फिक्शनल प्रोज, ये जो होता है काल्पनिक होता है। बहुत तरह के नोवेल या स्टोरी पढ़ते होंगे जिसमें एक तरह से काल्पनिक जो चीज़ें हैं उसका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, तो उसे हम लोग फिक्शनल प्रोज कहते हैं। अगला जो पॉइंट है हमारा प्रोज पोइट्री, यानी कि इसके जो फॉर्म्स होते हैं पोइट्री में भी हमें देखने को मिलते हैं, बट वो अलग टाइप की होती है, उस पर हम अलग से एक डिटेल वीडियो बना सकते हैं। और लास्ट जो है हमारा है फोर नंबर हीरोइक प्रोज। तो ये जो प्रोज होता है वीर गत बोलते हैं। तो इसमें स्पेशली जो राइटर होते हैं वो एक तरह से वीरता को प्रेजेंट करते हैं, उस टाइप के जो नॉवेल्स लिखे जाते हैं उसे आप बोल सकते हैं। ये जो प्रोज होता है इसमें स्पेशली एक तरह से वीरता को प्रेजेंट किया जाता है। पास्ट में जो किसी पर्सन के कैरेक्टर को प्रेजेंट किया जाता है जिसने बहुत अच्छा काम किया है और उसे लोगों को कुछ सीखनी चाहिए। अभी की कुछ मूवी भी है वो इस टाइप की बनाई जाती है जिसमें हीरो को एक तरह से उसके कैरेक्टर को पूरा निचोड़ कर दिखाया जाता है, उसके अच्छे बिहेवियर को, या फिर वो लाइफ में क्या कर रहा है, उसकी वीरता की कहानी क्या है, उससे लोगों को क्या सीख लेनी चाहिए, इस तरह के कैरेक्टर जो दिखाया जाता है उसे हम लोग इस टाइप के नॉवेल्स या फिर प्रोज में इसे बोल सकते हैं। इस टाइप के जो राइटिंग होती है इसके अलग भी फॉर्म्स होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा लोग लिखते हैं, जैसे कि बायोग्राफी हो गई, ऑटोबायोग्राफी हो गई। बायोग्राफी एक किसी पर्सन की जीवनी लिखी जाती है, ऑटोबायोग्राफी यानी कि आत्मकथा हो गई। इसमें आपके फोक टेल्स भी आते हैं यानी कि लोक कथाएँ आती है इसमें, लेजेंड यानी कि किंवदंती, इस टाइप के भी राइटिंग इसमें आते हैं। फेबल, पैराबल, डिफरेंट टाइप्स के इसमें नॉवेल्स आते हैं जो कि लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। शॉर्ट स्टोरी इसमें आती है यानी कि छोटी मोटी कहानियाँ भी इसमें आती है। एसेस इसमें आते हैं, डिफरेंट टाइप्स के इसमें जो निबंध होते हैं वो भी आते हैं। तो ये रहा गाइज एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट जो कि हमारा प्रोज के बारे में था। इसके बाद हम इसके अगले जो पार्ट है उसमें हम लोग इसकी बाकी की जो डिटेल है उसको कवर करेंगे। And last, thanks for watching this video, bye, take care guys.